अमेरिका में गोली बारी से दो साल में एक हजार से ज़्यादा की जाने गई क्या अमेरिकन गन कल्चर है इसकी वज़ा? क्या है अमेरिका का गन कल्चर? पुद्धवार की रात अमेरिका के लेविश्टन में जो कुछ हुआ उसने ना केवल पुरी दुनिया को हिला कर रख दिया बलकि मानवता को भी जग जोर दिया है चकित कर देने वाली बात ये है कि कैसे एक आदमी तीन अलग-अलग जगों पर गोली बारी करता है जिसमें 22 लोगों की जाने चली जाती है और कई घायल हो जाते हैं ऐसा नहीं है कि ऐसा पहली बार हुआ है केवल पिछले दो साल की ही बात करें तो Gun Violence Archive की रिपोर्ट के मुताबिक इस तरह की घटनाओं में 1000 से ज़्यादा लोग अपनी जान नाहक में ही गवा चुके हैं जिसमें 2022 का अकड़ा 647 है वहीं ये साल अभी पूरा भी नहीं हुआ है और इस तरह की घटनाओं की वज़ा से 689 लोगों की जाने चली जाने का अनुमान है सवाल यह है कि अमेरिका में ऐसी घटनाए आखिर होती क्यों है इसमें एक एहम सवाल यह भी उभर कर सामने आ रहा है कि क्या अमेरिका का गन कल्चर इसके लिए जिमिदार तो नहीं इस जवाब को हम ढूड़ेंगे उससे पहले जानते हैं कि आखिर अमेरिका का गन कल्चर है क्या अमेरिका का गन कल्चर दरसल अमेरिका में आम नागरिकों को हतियार रखने के अधिकार दिये गये थे आकडों के मुताबिक अमेरिका में गन कल्चर का इतिहास 232 साल पुराना है 1791 में पहली बार यहां के लोगों को हथियार रखने का अधिकार दिया गया था जिसके बाद से आज की तारीख में तकरीबन 46% अमेरिकी जनता के पास हथियार है कई रिपोर्ट्स में तो ये भी दावा किया गया है कि अमेरिका की हाई परफाइल जनता की हर जनता के पास कम से कम एक बंदुक तो जरूर है इंडिया में गन लेने से पहले लाइसेंस की प्रकडिया तो ऐसी है कि कोई भी नाकोचने चबा जाता है लेकिन अमेरिका में बंदूख खरीदना काफी आसान है अमेरिका में गन तो ऐसे मिलते हैं जैसे शौपिंग करके आ गए हो क्योंकि वहाँ गन की दुकान पर जाने के बाद कुछी नियमों का पालन करवाय जाता है और माज कुछ सवालों के जवाब पूछे जाते हैं फिर क्या उसी दिन आपके हाथ में बंदूख आ जाएगा यानि कि माज एक घंटे के भीतर अमेरिकी निवासी गन के मालिक बन जाते हैं अमेरिका में गन के खरीदार का बस क्रिमिनल बैग्राउंड ही पूछा जाता है कुछ फॉर्म्स पर डिकलेरेशन करवाय जाते हैं फिर क्या आप हो गए गन के माली यहां तो वॉल्मर्ट जैसे बड़े आउटलेट और छोटी दुकानों में भी बंदू के बेची जाती हैं चोकाने वाली बात यह है कि अमेरिका में वहां की जन संख्या से ज़्यादा हतियारों की संख्या है जो जनता के पास है अमेरिकी मीडिया ABC के मुताबिक अमेरिका की जन संख्या 33 करोड है लेकि वहां के लोगों के बीच पहुंचे हतियारों की संख्या 40 करोड तक पहुंच चुका है सवाल यह है कि अमेरिका में गन कल्चर हावी क्यों है दरसल अमेरिका में गन रखना मरदानगी का सबूत माना जाता है साथ ही अमेरिका की नकरात्मक राजनीती की भी भूमी का इसके लिए दोशी है क्योंकि अमेरिकी जनता की ज़्यादा संख्या इस पर लगाम कसने को तया जाता है, ये रुत्बा ठीक वैसा ही माना जाता है, जैसा कि इंडिया में बाहुबली टाइप के लोगों के लिए माना जाता है, हाला कि हतियार रखने के पीछे सब की दलील यही होती है, कि वो सुरक्षा के लिहाद से इसे रख रहा है, तो क्या वाकई में अमेरिका में गं अमेरिकी सरकार को इस बारे में उचित कदम उठाना चाहिए वरना साल दर साल लिविष्टन जैसी घटनाव से बचपाना मुश्किल ही है इस खबर में बस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वन इंडिया हिंदी के साथ